हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RAHUL ACADEMY पर। आज हम आपके फिजिक्स से महत्वपूर्ण सत्तर क्वेश्चन करेंगे। ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके बार बार पूछे जाते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहाँ से ज्वाइन होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। आपको पता ही होगा कि फिजिक्स से आपके हर शिफ्ट में चार से पाँच क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं थ्योरी के बारे में। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए आपका पहला क्वेश्चन दे रहा है कि दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? तो दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई आपका पार्सेक है। ये क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। अगला क्वेश्चन है कि क्वांटम सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा मैक्स प्लांक है। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी के उपग्रह का कक्षीय वेग निर्भर करता है तो कक्षा की त्रिज्या पर निर्भर करता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि घड़ी की चाबी में संचित ऊर्जा है तो स्थितिज ऊर्जा है। अगला क्वेश्चन है कि यदि किसी पिंड के संवेग में 50% बढ़ा दिया जाए तो गतिज ऊर्जा का मान क्या होगा? तो गतिज ऊर्जा का मान आपका 125% बढ़ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अनुदैर्ध्य तरंग उत्पन्न हो सकती है तो अनुदैर्ध्य तरंग आपके ठोस, गैस, द्रव्य तीनों में उप हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि पनडुब्बी आधारित है तो पनडुब्बी आपका आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा जा चुका है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ध्वनि तरंग है तो ध्वनि तरंग आपका अनुदैर्ध्य तरंग है। अगला क्वेश्चन है कि गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की होती है तो आपकी आधी होती है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है, दस नंबर क्वेश्चन है कि उत्तल दर्पण द्वारा बना, बना प्रतिबिंब होता है तो उत्तल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब आपका काल्पनिक और सीधा होता है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश तरंग उदाहरण है तो प्रकाश तरंग आपका विद्युत चुंबकीय अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर आधारित है तो जो आपका ट्रांसफार्मर है ये आपका चुंबकीय प्रेरणा पर आधारित है। अगला क्वेश्चन है कि घरेलू प्रकाश के लिए प्रयुक्त लैंप किस क्रम में जोड़े होते हैं तो ये आपके समांतर क्रम में जोड़े होते हैं। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि यदि वायुमंडल ना होती तो दिन की अवधि कैसी होती तो दिन की अवधि आपका कम होती। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि सूर्य ग्रहण के समय सूर्य का कौन सा भाग दिखाई देता है तो आपका कोरोना वाला भाग हम देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश की चाल सबसे पहले किसने ज्ञात किया था तो प्रकाश की चाल सबसे पहले आपका रोमर के द्वारा ज्ञात किया गया था। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन है कि जब प्रकाश वायु से कांच में जा, जाता है तो तरंग दैर्ध्य आपका घट जाता है। इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर कार्य करता है तो जो आपका प्रकाश तंतु है ये आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो जो आपका सौर सेल है ये आपके प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है तो जो आपका डायनेमो है ये आपका यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अगला क्वेश्चन है कि परमाणु रिएक्टर आधारित है तो यह आपका नाभिकीय विखंडन पर आधारित है। हाइड्रोजन बम आधारित है तो नाभिकीय संलयन पर आधारित है। किसी तार की प्रतिरोध प्रतिरोधकता निर्भर करती है तो पदार्थ पर निर्भर करती है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि स्पष्ट दर्शन की न्यूनतम दूरी होती है तो 25 सेंटीमीटर होता है। पानी के ऊपर तेल परत का चमकना उदाहरण है तो यह आपका व्यतिकरण का उदाहरण है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन है कि पास्कल किसका इकाई है तो पास्कल आपका दाब का इकाई है। ये भी आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अगला आपका क्वेश्चन है कि ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा होता है तो ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा आपका इस्पात में होता है। अगला क्वेश्चन है कि झूला झूलते समय कोई व्यक्ति झूला पर खड़ा हो जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा, तो उसका आवर्तकाल आपका घट जाएगा। इसके आगे देखिए अगला आपका क्वेश्चन है कि द्रव्य का घनत्व अधिक होने पर पृष्ठ तनाव पर क्या असर पड़ता है, तो पृष्ठ तनाव आपका बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन है कि ऊंचाई बढ़ने से वायुमंडलीय दाब पर क्या असर पड़ता है, तो वायुमंडलीय दाब आपका घट जाता है। ग्रहों के गति के नियम को किसने प्रतिपादित किया था, तो केपलर के द्वारा किया गया था। ये भी आपका क्वेश्चन पूछा जा चुका है कल के एग्जाम में। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि एक गेंद को क्षैतिज से कितने कोण पर फेंकने पर अधिकतम क्षैतिज दूरी तय कर सकेगी, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 45 डिग्री पर। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन है कि प्रिज्म द्वारा किस रंग का विचरण अधिकतम होता है, तो बैगनी रंग का विचरण सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है कि जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो यह आपका रेखिक संवेग संरक्षण पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है कि किस यंत्र का काम डायनेमो के कार्य का उल्टा होता है, तो मोटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि ब्रह्मांड में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है, तो हाइड्रोजन आपका सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि कोबाल्ट 60 उत्सर्जित करता है, तो यह आपका गामा किरण उत्सर्जित करता है। ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है, तो पारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कार्य का मात्रक क्या होता है, तो कार्य का मात्रक आपका जूल होता है, इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। और ऊर्जा का मात्रक क्या, क्या होता है, तो ऊर्जा का मात्रक भी आपका जूल होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि कौन एक आवेशित आवेश रहित कण है, तो आपका जो न्यूट्रॉन है ये आपका आवेश रहित कण है। अगला क्वेश्चन है कि किस रंग का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है, तो बैगनी का अपवर्तनांक सबसे अधिक होता है। लेंस की क्षमता का मात्रक क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा डायोप्टर होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है, अगला आपका चौवालीस नंबर क्वेश्चन दे रहा है कि पानी का घनत्व अधिकतम होता है तो चार डिग्री सेल्सियस पर पानी का घनत्व आपका अधिकतम होता है। जल में तैरना न्यूटन की गति के किस नियम के कारण संभव है? तो न्यूटन के तृतीय नियम के कारण संभव है। तृतीय नियम क्या है? तो तृतीय नियम आपका क्रिया प्रतिक्रिया का नियम है। और द्वितीय नियम क्या है? तो द्वितीय नियम आपका एफ बराबर एम इंटू ए होता है। ये आपका कल के एग्जाम में पूछा जा चुका है, एफ बराबर एम इंटू क्या होता है। ये पूछा गया था कि ये आपका न्यूटन का कौन सा नियम है। देखिए इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि राकेट की कार्य प्रणाली किस सिद्धांत पर आधारित है? तो ये आपका संवेग संरक्षण पर आधारित है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि कालीन की सफाई के लिए यदि उसे छड़ी से पीटा जाए तो उसमें कौन सा नियम लागू होता है? तो उसमें आपका गति का पहला नियम ला-, लागू होता है और इसे ही आपका जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी तथा अन्य ग्रह सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं, यह सबसे पहले किस सिद्धांत के द्वारा कहा गया था, यानी कि किसके द्वारा कहा गया था? तो यह आपके कॉपरनिकस के द्वारा कहा गया था और इन्होंने आपका सिद्ध भी किया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि उष्मा का सर्वोत्तम चालक कौन सा है? तो उष्मा का सर्वोत्तम चालक आपका पारा है। अगला क्वेश्चन है कि ध्वनि तरंग की प्रकृति कैसी होती है? तो यह आपका अनुदैर्ध्य तरंग होती है। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाश के चिकने पृष्ठ से टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहते हैं? तो इसे आपका प्रकाश का परावर्तन कहा जाता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नज़दीक है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एक बटा छः। ये भी आपका कल के एग्जाम में पूछा जा चुका है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन है कि वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो आपके पृष्ठ तनाव के कारण से होता है। अगला क्वेश्चन है कि कपूर के छोटे छोटे टुकड़े जल की सतह पर क्यों नाचते हैं? तो यह आपका पृष्ठ तनाव के कारण आपका ऐसा होता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि पानी में लोहे की सुई डूब जाती है लेकिन जहाज तैरता रहता है, यह किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह आपका आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित है। देखिए कल आपका एक आर्किमिडीज के सिद्धांत से क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन पूरा पता नहीं हो पाया है लेकिन आर्किमिडीज के सिद्धांत से आपका क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है कि आर्किमिडीज का नियम किससे संबंधित है? तो यह आपका प्लवन का नियम से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है कि किसी मनुष्य के शरीर का तापमान, तापमान क्या होता है? तो किसी मनुष्य के शरीर का तापमान आपका अंठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। सामान्य तापमान आपका अंठानवे डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। इसके आगे देखिए, अगला आपका क्वेश्चन है कि आपेक्षिक आर्द्रता नापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो हाइग्रोमीटर का उपयोग किया जाता है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि निकट दृष्टि दोष सही किया जा सकता है तो अवतल लेंस के माध्यम से सही किया जा सकता है। दूर दृष्टि दोष सही किया जा किया जा सकता है तो उत्तल लेंस के माध्यम से सही किया किया जा सकता है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इलेक्ट्रॉन की खोज आपके जे जे थॉम्सन के द्वारा किया गया था। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर का तापमान अंठानवे दशमलव छः डिग्री फारेनहाइट होता है, सेल्सियस स्केल पर यह कितना होगा? तो सेल्सियस स्केल पर यह आपका सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अगला क्वेश्चन है कि अति लघु समय अंतरालों को सही सही मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो परमाणु घड़िया का उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि एक मनुष्य का ताप तापक्रम 60 डिग्री है तो उसका तापक्रम फारेनहाइट में कितना होगा? तो यह यही आपका फारेनहाइट में हो जाएगा 140 डिग्री फारेनहाइट होगा। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये आपके बार बार पूछा जाता है, इसे आप अच्छे से याद रखिएगा। आने वाले शिफ्टों में यह क्वेश्चन पूछा जा, जा सकता है। इसके आगे देखिए, इसके आगे आपका अगला क्वेश्चन है कि द्रव्यों तथा गैसों में ऊष्मा का स्थानांतरण किस विधि से होता है? तो संघनन के माध्यम से होता है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है? तो विकिरण के माध्यम से आती है। इसके आगे आपका देखिए अगला क्वेश्चन दे रहा है कि ऊष्मा के स्थानांतरण की किस विधि में, किस विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको हो जाएगा विकिरण। अगला क्वेश्चन है कि धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजकता कौन सी उचित होती है? तो देखिए ऊपर आपका सफ़ेद होना चाहिए और नीचे आपका काला होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है कि किसमें सर्वोच्च विशिष्ट ऊष्मा का मान होता है? तो जल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और आज का लास्ट क्वेश्चन दे रहा है सत्तर नंबर क्वेश्चन है कि ऊष्मा गति का प्रथम नियम किस अवधारणा की पुष्टि करता है? तो ऊर्जा संरक्षण के बारे में बताता है। ऊर्जा संरक्षण का मतलब क्या होता है कि ऊर्जा ना ना तो नष्ट हो, हो सकती है ना ही इसका विनाश हो सकता है। यह आपका एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकता है। यही आपका ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम है। तो आज हमने आपके भौतिक विज्ञान से महत्वपूर्ण सत्तर क्वेश्चन लगाए। ये आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके बार बार रिपीट होते हैं। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो नीचे Telegram का ग्रुप दिया गया है, वहां से ज्वाइंट होकर इसका पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपको कोई टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं। और वीडियो आप अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।